हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे क्लास ट्वेल्थ में फिजिक्स का चैप्टर नंबर सेकंड, स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता। सो फ्रेंड्स, पहला चैप्टर मैं अपलोड कर चुकी हूँ, इस वीडियो में उसके डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगी। सो फ्रेंड्स, लॉकडाउन में सभी स्टूडेंट्स परेशान हैं, वो स्टडी नहीं कर पा रहे हैं। सो फ्रेंड्स, आज से मैं डेली कंटिन्यू वीडियो अपलोड करूंगी, ऐसी ही daily class twelfth then tenth की और क्लास ट्वेल्थ की फिजिक्स और केमिस्ट्री की कंटिन्यू वीडियो आज से अपलोड करूंगी। सो फ्रेंड्स, आप सभी इन वीडियो को देखना ना भूलें। और फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सो फ्रेंड्स, लॉकडाउन में अभी तक तो आपने कुछ स्टडी नहीं की होगी, आज से स्टडी को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, चैप्टर नंबर सेकंड है स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता। ठीक है, वैद्युत विभव तथा धारिता चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से देखेंगे, क्लास ट्वेल्थ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो पहला टॉपिक है हमारा स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता क्या है। तो हम इसको आज टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। अनंत से किसी, ये अनंत है फ्रेंड्स, अनंत से किसी परीक्षण आवेश को किसी वैद्युत क्षेत्र के भीतर किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य तथा उस परीक्षण आवेश के अनुपात को उस बिंदु का वैद्युत विभव कहते हैं। फ्रेंड्स, हम इसको डायग्राम से समझेंगे। एक पॉजिटिव वैलेंसी है, यहाँ क्यू आवेश है, ठीक है। ये परीक्षण आवेश को हम जो डिनोट करते हैं वो क्यू नोट से करते हैं। तो इससे ले जाई गई ये दूरी वैद्युत क्षेत्र, ठीक है, इसके भीतर है ये, और इसका स्पर्श इस पर है, ये क्या है, वैद्युत क्षेत्र। और इसमें जो किया गया कार्य है वो क्या है, डब्ल्यू। तो इसकी डेफिनेशन हमारे फ्रेंड्स बनेगी कि अनंत से किसी परीक्षण आवेश को विद्युत क्षेत्र के भीतर, अनंत से किसी परीक्षण आवेश को क्यू नॉट परीक्षण आवेश है हम, उसके भीतर आ, किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य, इस बिंदु को लाने में किया गया कार्य तथा उस परीक्षण आवेश के अनुपात को, इन दोनों के अनुपात को क्या कहेंगे, उस बिंदु का वैद्युत विभव कहते हैं। सो फ्रेंड्स, इजली आप डायग्राम से भी इसको समझ सकते हैं। वैद्युत विभव का फॉर्मूला क्या होगा, V is equals to किया गया कार्य और परीक्षण आवेश का अनुपात, तो W upon Q not. क्या होगा इसका formula, V is equals to W upon Q naught. माना परीक्षण आवेश क्यू नॉट को अनंत से वैद्युत क्षेत्र ई वेक्टर के बीच, सॉरी ई वेक्टर के भीतर बिंदु P तक लाने में किया गया कार्य W है।
तो हमारा क्या होगा बिंदु P पर विभव? V is equals to W upon Q naught. ठीक है फ्रेंड्स, आप इसको यहाँ भी क्लियर कर सकते हैं ऊपर भी, और इसके लिए हम चाहें तो एक लाइन और एक्स्ट्रा लिख दें, उसके बाद हमारा फॉर्मूला बनता है V is equals to W upon Q naught. Okay, अब इसका मात्रक क्या है वैद्युत विभव का? वैद्युत विभव का मात्रक है V is equals to W upon Q। W का मात्रक क्या होता है? जूल, और Q आवेश का मात्रक क्या होता है? कूलाम। सो फ्रेंड्स, इसका फॉर्मूला बन जाएगा जूल पर कूलाम, और इसको हम वोल्ट से भी डिनोट करते हैं। तो वोल्ट भी इसका मात्रक होगा और जूल पर कूलाम भी इसका मात्रक होगा। अब इसकी विमा देख लेते हैं। विमा तो सभी को निकालनी आई गई होगी इलेवेंथ में, अगर किसी स्टूडेंट को नहीं आई तो मुझे कमेंट में बताएं, मैं उसको विमा निकालनी बता दूंगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो विभव की विमा होगी M one L square T minus three A minus one. So friends, अभी तक वीडियो नहीं लाइक किया तो प्लीज़ वीडियो लाइक जरूर कर दें। वोल्ट की परिभाषा, एक वोल्ट की परिभाषा तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये बोर्ड के लिए, डेफिनेशन काफ़ी बार एग्जाम में आई हुई है फ्रेंड्स। तो we know that, हम सभी जानते हैं V is equals to W upon Q, और W क्या है? एक जूल, और Q क्या है यहाँ? एक कूलाम। तो V बराबर क्या होगा? एक वोल्ट। सो इसी की डेफिनेशन लिखनी है हमें फ्रेंड्स, वेरी सिंपल लैंग्वेज में हम लिखेंगे इसको। यदि एक कूलाम आवेश को वैद्युत क्षेत्र के भीतर एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य एक जूल हो तो उनके बीच के, उनके बिंदुओं के बीच का विभवांतर एक वोल्ट कहलाता है। सिंपल है, एक कूलाम आवेश को एक वैद्युत क्षेत्र के भीतर एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य क्या कहलाएगा? एक जूल हो तो उनके बीच का विभवांतर एक वोल्ट कहलाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसको भी आप इजी लैंग्वेज में लर्न कर सकते हैं। बात करते हैं वैद्युत विभवांतर, काफी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है ये भी आपके लिए फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, इसमें जो मैं नोट्स आपको प्रोवाइड कर रही हूँ ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। सो फ्रेंड्स, इसको साथ के साथ लिखते चलें, लर्न करते चलें। ओके फ्रेंड्स, इसकी डेफिनेशन है हमारे वैद्युत क्षेत्र के भीतर किसी परीक्षण आवेश को, वैद्युत क्षेत्र के भीतर किसी परीक्षण आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य परीक्षण आवेश के अनुपात को उन बिंदुओं के बीच का विभवांतर कहते हैं। इन दोनों के बीच का अनुपात या इन दोनों के बीच का अनुपात हमारा क्या कहलाएगा फ्रेंड्स? इन दोनों के बीच का अनुपात हमारा क्या कहलाएगा? विभवांतर। इसे V से प्रदर्शित करते हैं।
तो हमारा फॉर्मूला बनेगा delta V is equals to D B minus D A is equals to W upon Q naught, और इसका मात्रक क्या होगा, वोल्ट। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं delta A is equals to W upon Q naught. So friends, आज के लिए ये तीन चार टॉपिक जो क्लियर किए हैं हमने किए हैं। नेक्स्ट पार्ट इसका कल ही अपलोड करूंगी फ्रेंड्स, उसको भी आप देखें और डेली अपनी प्रिपरेशन आज से शुरू कर दें। सो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। Thanks For Watching.